नमस्कार, मैं हूँ सतीश भूटानी से मौजूद है जवाहर नगर कैंप की मार्केट में। बहुत अच्छी खासी रौनक रहती है यहाँ पर मार्केट में। मार्केट में दूर दराज के गांवों के लोग भी यहाँ पर ख़रीदारी करने के लिए आते हैं। इस मार्केट में आने वाला प्रत्येक शख्स जो है मास्क लगाता है या नहीं लगाता है, ये देखने वाली बात है, क्योंकि कोरोना की दूसरी लहर जो चल पड़ी है वो काफ़ी ख़तरनाक हो चुकी है। और आपको मैं बता दूं, पलवल में आज एक डेथ भी हुई है, एक की मौत हुई है बत्तीस साल के युवक की, जो कि बल्लभगढ़ का रहने वाला था, इलाज कराने के लिए आया था। आप पीछे मेरे देख सकते हैं, बाज़ार में आने वाले लोग मास्क लगाने में परहेज करते हैं, गुरेज कर रहे हैं, क्योंकि जो मास्क है उसको पहनने में इसलिए भी कोताही बरत रहे हैं क्योंकि इसका डर लोगों में ख़त्म हो चुका है। जहाँ तक बात की जाए कोरोना की, जैसा कि मैंने पहले बताया, 35 डेथ पहले हो चुकी है, अब तक 35 डेथ हो चुकी है और अब 36वीं डेथ आज एक 32 साल के एक युवक की हुई है। नमस्कार जी, पहले तो ये बताइए कि जो कोरोना की लहर सेकंड आ रही है, बहुत काफ़ी खतरनाक भी है, क्या मानकर चलते हैं कि एक लाख छब्बीस हज़ार क्रॉस हुए हैं कल?
जो सरकारी आंकड़े हैं, जिस प्रकार से हेल्थ रिपोर्ट्स आ रही हैं स्वास्थ्य मंत्रालय की तरफ से, ये जो दूसरी स्ट्रेन है ना, ये अफ्रीकन स्ट्रेन है, इसमें पूरा के पूरे परिवार ही लिप्त होते जा रहे हैं पूरे कोरोना में। और
क्या वजह है कि आपके कैंप मार्केट में या शहर में हम गए थे, पलवल शहर में मार्केट को कवर किया था हमने कल, कोई डर ही नहीं लोगों में, मास्क भी नहीं लगाते।
मतलब ये तो मैं आपके माध्यम से कहना चाहूँगा कि हमें अपने अपने फ़ायदे के साथ साथ राष्ट्र का फ़ायदा भी देखना चाहिए। आज ही हमारे पलवल में एक केस हुआ है, एक कोरोना मरीज की इलाज के दौरान मृत्यु हो गई है।
बिल्कुल, अभी मैंने ये वाली बात बताई है।
और कितने अफसोस की बात है कि उसका शव उसके घर तक भी नहीं जा पाया। बल्लभगढ़ निवासी थे, पलवल में उनका अंतिम संस्कार हुआ है। लोगों को फिर भी समझ नहीं आ रही। अब देखिए, इनकी उम्र देखिए, मास्क तो लगाना चाहिए ना, मास्क लाओ।
तो जैसे कि स्थिति भयावह है, अब चुनावों का दौर भी चल रहा है, अनेक राज्यों में चुनाव भी चले, पांच राज्यों में चुनाव भी चल रहे हैं, आप राजनीतिक तौर पर आप जानकार भी हैं, तो कैसे मानकर चलते हैं आप कोरोना को लेकर?
ये गलत संदेश जा रहा है, ये लगा लीजिए डब्ल्यू एच ओ तक गलत संदेश जा रहा है। जो हमारे नेतागण, गृह मंत्री तक मास्क का उपयोग नहीं कर रहे और भीड़ इकट्ठी कर रहे हैं, रैलियों को बढ़ावा दे रहे हैं, भीड़ में, रोड शो में बिना मास्क के चल रहे हैं।
क्या वजह है कि बिना मास्क के किस लिए चल रहे हैं?
फिलहाल उनका मकसद है चुनाव, उन उनका मकसद है राजनीति। से, जो सेवा भाव होता है वो राजनीति में उनके लिए नहीं है।
नहीं, आपके तो जवाहर नगर कैंप मार्केट में चुनाव नहीं है, वो फिर फिर वहाँ डर क्यों नहीं है लोगों में?
डर ये वही ये वही जवाहर नगर मार्केट है भूटानी जी, आपको याद होगा पिछले वर्ष हमने संघर्ष किया था, जब सबसे पहले पूरा मार्केट ही सील हो गई थी, पूरा कैंप सील हो गया था। क्या पता लोग किस चीज़ का इंतजार कर रहे हैं, हमें तो इस बात की समझ नहीं थी। हम आपके माध्यम से कहना चाहते हैं कि अभी से सावधानी बरतिए, तभी जाके कुछ होगा। फिर वही है लॉकडाउन, घर बैठना पड़ेगा, वो अच्छी बात नहीं है।
अभी कल आपको सम्मानित किया था कि समा, जो सामाजिक संस्थान है, जो 19 सामाजिक संस्थाएं थी और उनचास, चालीस, पचास, पैंतालीस जो संगठन के लोग थे, उनको सम्मानित किया गया है। तो ऐसा दौर फिर लौट कर ना आए, इसकी इसकी भी तो चिंता रहती है।
देखिए, हम तो नहीं चाहते कि कभी ऐसा दौर आए, वो भयावह दिन थे। जिस प्रकार से फौज से आए हुए कर्मचारी अपने युद्ध के संस्मरण सुनाते हैं ना, हमें वो समय याद है कि जो हमने कोरोना कोरोना काल में अपने परिवार की, अपनी जान की बाजी लगा के सड़कों पे घूमते रहे, सबकी मदद करते रहे। और आज कल भी हमने सीजीएम सर को लो आम जनता में बांटने के लिए एक हज़ार मास्क प्रदान किए हैं।
हाँ, आप मार्केट के दुकानदार भी हैं, कैसा मान के चलते हैं? आपने मार्केट में दुकानदारी करते हुए देखा भी है, लॉकडाउन के दौरान बंद भी रही हैं दुकानें, ऐसी स्थिति दोबारा ना आए, क्या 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 मानकर चलते हैं, क्या होना चाहिए
दुकानें तो बहुत बंद रही है। ना जी ना। फिर दोबारा नहीं आनी चाहिए ना ये चीज़, हम तो कहते हैं।
दोबारा ना आए ऐसी स्थिति? आप देख रहे हैं मास्क किसी ने नहीं लगा रखा, क्यों नहीं लगा रखा?
किसी ने भी नहीं
इसका डर क्यों नहीं है आखिर?
प्रधान जी अब मैं तो इतनी बोल नहीं सकता ना इसमें।
क्यों बोलिए, कोई बात नहीं, स्वतंत्र हैं आप, आप दुकानदार हैं, आपको कोई कष्ट, दुकानें आपकी बंद रही थी पिछली बार, कंटेनमेंट जोन बना था, पूरा जवाहर नगर सील कर दिया गया था।
हाँ हाँ। वो तो है ही।
कितने दिन बंद रही थी आपकी मार्केट?
कम से कम एक महीना डेढ़ डेढ़ महीना बंद रही है।
ए, हाँ जी, एक मिनट,
एक महीना डेढ़ महीना तो बंद रही है उसके बाद ये चलो भाई दो घंटा दो घंटा खोलनी पड़ गई है बस।
चलिए, ये थे दुकानदार, उन्होंने बताया कि एक डेढ़ महीना दुकान पिछले साल बंद रही थी। हमारे बीच में ये जो सामाजिक संगठन के लोग हैं उनसे भी हम बात करेंगे, क्योंकि नमस्कार जी,
नमस्कार जी।
कैसे हैं सर?
बहुत बढ़िया जी, बहुत बढ़िया।
सर, मैंने आपको देखा है सामाजिक संगठन के रूप में सेवा समिति के माध्यम से आप लोगों ने बड़ी सेवा की थी कोरोना काल में। अब स्थिति दोबारा ऐसी लौट कर आ सकती है क्योंकि एक लाख छब्बीस हज़ार क्रॉस हो चुके हैं केस। पलवल में आज एक डेथ भी हुई है कोरोना से। हाँ जी, बत्तीस साल के एक व्यक्ति युवक युवक की डेथ हुई है, बल्लभगढ़ का रहने वाला था। पैंतीस उससे पहले हो चुकी हैं। क्या कहेंगे आप, लोगों को डर क्यों नहीं आखिर?
हाँ, लोगों का अंदर डर निकल गया, वो चाहते नहीं है मास्क पहनना। बहुत लोगों को कहते हैं हम भी भाई मास्क पहनो, मानते नहीं है लोग।
नहीं, क्यों नहीं मानते? आप कहते भी हैं फिर भी मानते नहीं है।
मैं वो कहते कुछ भी नहीं है जी, कुछ भी नहीं है, कोरोना वरोना कुछ भी नहीं है, ऐसे ही कह के निकल लेते हैं। क्या किया जाए। बाकी जो स्थिति बिगड़ रही है उसमें तो बहुत भयानक स्थिति में जा रहा है ये दौर।
आपकी जो सेवा समिति जो रही थी, हैं? जो आपकी सेवा समिति रही थी, जल सेवा जल सेवा जल सेवा के माध्यम से आपने काम किया काफ़ी, लेकिन अब ऐसा दौर ना आए, इसके लिए प्रशासन को क्या कदम उठाने चाहिए?
प्रशासन को सख्ती थोड़ी और करनी चाहिए। लोगों के मतलब दबाव बनाना चाहिए पब्लिक के ऊपर, भाई मास्क पहन के रखो, सैनिटाइजर वगैरह यूज़ करो। पुलिस को चाहिए ये।
ये थे हमारे बीच में गणेश दास मुखीजा, उनका कहना था कि पुलिस प्रशासन को सख्ती बरतनी चाहिए, क्योंकि मास्क है जरूरी, दो गज की दूरी, इसको पालना करने के लिए प्रशासन को सख्त कदम उठाने पड़ेंगे। आप देख रहे हैं, ये देखिए जितने भी लोग हैं मास्क बगैर आ रहे हैं। दादा राम राम। ढोकला ढोकला, ये देखिए आप ढोकला बेच रहे हैं, मास्क आपने नहीं लगा रखा, पता है ना? हाँ जी बिल्कुल लगाइए, पता ना कोरोना कहर बरपा रहा है अपना, इसका फायदा क्या है?
ध्यान नहीं रहा मुझे।
क्यों जी, इसका फायदा क्या है?
लगा लिया भाई साहब अब तो ठीक है।
आगे से आगे से आप लगा के रखना, आपका बचाव जरूरी है, बड़ी उम्र है आपकी, और कोरोना एक बार चपेट में आ गया तो दिक्कत काफ़ी दे, दे, देता है।
ठीक है भाई साहब लगा लिया।
लगाओगे ना तो ढोकला क्या रेट दे रहे हो आप?
ना लगाएँगे ये भाई साहब एक सौ चालीस एक सौ बीस।
तो लोग पसंद करते होंगे ढोकला तो।
हम्म।
ढोकला बेचने वाले व्यक्ति ने मास्क लगाया हमारे कहने पर, अनुरोध पर, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं। हाँ जी नमस्कार जी, ये आप लोग मास्क लगा कर रखिए, कोरोना का कहर बरप रहा है, सेकंड लहर स्ट्रेन जो सेकंड है वो काफ़ी खतरनाक हो चुकी है। कि आप नहीं लगाते, आप भी तो लगाइए, आप मास्क लगाइए। चलान नहीं हुआ आपका? जेब में रखा हुआ, बहुत खुशी की बात है कि आपने जेब में रखा हुआ है, ये जेब में कैद होकर रह गया मास्क। हाँ जी क्या कहेंगे जी? बिल्कुल जी थैंक्स आपका, बहुत बहुत धन्यवाद, आपने मास्क लगाया। क्या संदेश देना चाहेंगे महिलाओं के बाजार में जब निकले, गैदरिंग में जब जाए तो क्या करके जाए?
मैं तो यही संदेश देना चाहिए मा, मास्क बिल्कुल लगाना चाहिए अपनी सेफ्टी है तो सब सेफ्टी है।
टीवी टीवी तो देखते होंगे, सब समाचार सुनते होंगे, अखबार पढ़ते होंगे।
मैं एक टीचर हूँ तो मैं तो इसलिए स्कूल में भी और यहाँ भी मास्क लगा के रहती हूँ।
अच्छा, शिक्षिका हैं आप, कहाँ पर जी?
हाँ जी। यहाँ गवर्नमेंट बॉयज़ स्कूल में हूँ अग्रवाल चौक वाले।
बिल्कुल, आप संदेश ये वाला जोर दे करके ये लोगों को, महिलाओं को खास तौर से बताइए, क्या संदेश दीजिए कोई बात।
हाँ जी। यही संदेश दे रही हूँ कि जो कह रहे हैं सरकार जो कह रही है मास्क लगा के रहो बाहर निकलो तो मास्क लगा के निकलो।
तो सरकार को और प्रशासन को, पुलिस को क्या करना चाहिए? थोड़ा सख्ती करनी चाहिए।
हाँ जी सख्ती करनी चाहिए बिल्कुल इस चीज़ के ऊपर।
चालान पाँच सौ रुपये का है।
बिल्कुल चालान करना चाहिए जो बिना मास्क के मिले तो उस पर चालान हो ज़रूर।
हाँ जी, आप क्या कहेंगे जी? आपका नाम?
हम दोनों ही हैं।
अच्छा, दोनों, अच्छा, आप टीचर है?
नहीं, मैं शुगर मिल में।
अच्छा, ओह वेरी गुड। आपके तो इस समय गन्ना भी काफ़ी आ रहा है आपके यहाँ तो।
हाँ जी हाँ जी।
कितना गन्ना आएगा इस बार, क्या उम्मीद है आपको?
बत्तीस लाख क्विंटल।
बत्तीस लाख क्विंटल पलवल चीनी मिल में आएगा गन्ना, इस उम्मीद है। रोजाना कितना आ रहा है?
बीस हजार क्विंटल।
तो वहाँ पर भी मास्क लगा कर तो नहीं आते होंगे?
हर वक्त मास्क। वहाँ तो मैडम घुसने ही नहीं देती हमारी एमडी बगैर मास्क के ऑफिस में।
सैनिटाइज भी किया जाता है?
तो बिल्कुल जगह हर ऑफिस के सामने सैनिटाइजर रखा हुआ है।
चलिए, क्या शुभ नाम आपका?
धर्मवीर चौहान।
ये थे हमारे बीच में धर्मवीर चौहान, चीनी मिल में काम करते हैं। उनका कहना है कि जो कोरोना का खतरा है वो बढ़ रहा है, उसकी वजह से दिक्कत आ रही है लोगों को। मैं इसके माध्यम से एक बार फिर से लोगों को अपील करना चाहूँगा कि जब भी गैदरिंग में जाएं, जब भी भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाएं, मास्क लगा कर जाएं। और दुकानदारों से अभी ये कहेंगे कि सैनिटाइज भी लगाएं, एक बार एक बार चढ़ेंगे इसके ऊपर, एक बार आ-, आएंगे। नमस्कार जी, क्या हाल है? और भाई, हम कोरोना की सेकंड लहर आ चुकी है, खतरनाक भी।
कैसे आए?
आज पलवल में एक डेथ भी हुई है।
पलवल में?
हाँ जी, बत्तीस साल के एक युवक की। तो मास्क लोगों ने नहीं लगा रखे हैं, गाइडलाइन पर पालना नहीं कीजिए। सैनिटाइज करते हैं आप जब कस्टमर आते हैं आपके यहाँ?
नहीं सर, बहुत कम।
क्यों?
वही है, लापरवाही वाले जैसे भी अब शुरुआत करी है सैनिटाइज़र जो है कल के पीछे
नहीं, आप लोग को सैनिटाइज करना चाहिए, कस्टमर को आए तो मास्क वाले को ही सामान देना चाहिए आपको। क्या जो आपके पास आते हैं, ग्राहक आते हैं, मास्क लगा कर आते हैं?
अधिकतर आते हैं मास्क लगा अधिकतर मतलब सेवेंटी परसेंट मास्क लगा के आते हैं, थर्टी परसेंट वैसे आते हैं विदाउट मास्क।
हमें तो बाजार में ये दिखाई दे रहा है कि मास्क तो लगा ही नहीं रखा लोगों ने, कम लोगों ने लगा रखा है, तीस परसेंट लोगों ने लगा रखा होगा, ये मान कर चलते हैं हम।
बहुत कम है। नहीं नहीं अंकल, ऐसा नहीं है। सेवेंटी परसेंट तो लगा के आते आते हैं लोग जो आते हैं मोस्टली। भाई कई हैं जो बिना मास्क लगाए भी घूम रहे हैं, आते हैं। हमसे ज़्यादा तो आप लोग शायद मार्केट में रहते हैं, आपको ज़्यादा नॉलेज में है।
हाँ जी, हाँ जी, हाँ जी। तो ये थे हमारे बीच में, अ, पलवल के दुकानदार और कस्टमर। बाजारों का विजुअल्स भी दिखाए थे आपको। हम बताना चाहेंगे कि पलवल में कोरोना की जो सेकंड लेयर है उसमें एक डेथ आज हुई है कोरोना की वजह से, और पैंतीस डेथ इससे पहले हो चुकी है, यानी कि पैंतीस की मौत कोरोना की वजह से पहले हो चुकी है। साढ़े चार हज़ार लोग विद उपचाराधीन हो चुके हैं, पॉजिटिव हो चुके हैं, उसका नेगेटिव भी हुए काफ़ी सारे, साढ़े तीन हज़ार। और इस समय पलवल के अस्पताल में आठ पेशेंट है कोविड के शिकार है, पॉजिटिव है। मैं इसी के साथ आपसे अनुरोध करूंगा कि बाज़ार में जब भी जाएं, गैदरिंग में जाएं, भीड़ भाड़ वाले इलाके में जाएं, मास्क लगा कर जाएं, मास्क के बगैर ब-, बिल्कुल ना निकलें। आपकी सुरक्षा, खुद की सुरक्षा जरूरी है। पिछली बार लॉकडाउन था, अब बाज़ार खुले हुए हैं, इसका मतलब यह है कि सुरक्षा आपको खुद को करनी चाहिए। इसी के साथ मैं ज्योति खंडेलवाल के साथ आपसे विदा लेता हूँ। सतीश भूटानी, पलवल।